नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube learning channel D study learn smartly पे। तो दोस्तों, आज मैं आपके पास जीएस की अगली क्वेश्चन सीरीज को लेकर के आया हूं। तो समय को बर्बाद ना करते हुए शुरू करता हूं आज का पहला क्वेश्चन। आज का पहला क्वेश्चन है, तुलसीदास ने रामचरितमानस की रचना किस भाषा में की थी? A Hindi, B Sanskrit, C Awadhi, D Maithili. जल्दी से आंसर दे, ए, बी, सी या डी। तो इसका उत्तर होगा सी, अवधी। बढ़ते अगले सवाल की तरफ। जय जवान जय किसान का नारा किसने दिया था? A Indira Gandhi, B Lal Bahadur Shastri, C Bal Gangadhar Tilak, D Jawaharlal Nehru. इसका उत्तर देने के लिए आपको 10 सेकंड का समय दूंगा। ये बच्चा बच्चा भी जानता है, बट देखूं कितने को पता है कितने को नहीं। जय जवान जय किसान का नारा दिया था लाल बहादुर शास्त्री ने, यानी बी हो गया आंसर। बढ़ते हम अगले सवाल की तरफ। नीति आयोग के संबंध में क्या सही है? कुछ वाक्य हैं, सॉरी कुछ कथन है, उसके बारे में आपको देखना है कौन सही है कौन गलत है। नीति आयोग के बारे में क्या संबंध क्या सही है? इसकी स्थापना योजना आयोग के स्थान पर की गई। केंद्रीय वित्त मंत्री इसका प्रमुख होता है। इसका आंसर दें, क्या केवल एक होगा कथन सही, केवल दो सही होगा, या एक दो दोनों सही होगा, या इनमें से कोई नहीं? इसका आंसर होगा केवल एक। नीति आयोग का संबंध में केवल एक सही होगा, यानी स्थापना योजना आयोग के स्थान पर किया गया है, जिसका प्रधानमंत्री होता है प्रमुख। बढ़ते अगले सवाल की तरफ। खतरे के संकेत के लिए लाल बत्ती का व्यवहार होता है, क्यों? खतरे के संकेत के लिए लाल बत्ती का क्यों व्यवहार होता है? ए, इसका न्यूनतम बिखराव होता है। बी, इससे आंखों को आराम मिलता है। सी, इसका रासायनिक प्रभाव न्यूनतम होता है। डी, वायु में इसका शोषण न्यूनतम होता है। इसका आंसर दें जल्दी से, आपको 10 सेकंड का समय मिला है। इकतीस का है, इसका न्यूनतम बिखराव होता है। देखिए, आप फिजिक्स में जब पढ़ेंगे, जब आप फिजिक्स पढ़ोगे तो आपको फिजिक्स में पढ़ने आता होगा वो एक फिजिक्स में प्रिज्म वाला, इसका आंसर हो गया ए। होता यूँ है कि ये प्रिज्म है, इसमें हमारा कॉन्सेप्ट होता है, ये इस तरह से स्कैटरिंग होता है लाइट, ठीक है। तो मिनिमम इसका V I B G Y O R, VIBGYOR करके होता है, ठीक है। तो रेड का विचलन सबसे कम होता है, इसलिए ट्रेन वगैरह में रेड लाइट का सिग्नल वगैरह यूज किया जाता है। आप देखेंगे रेलवे लाइन या रेलवे क्रॉसिंग के आसपास। बढ़ते अगले सवाल की तरफ। कबूतर किसका प्रतीक है? सवाल नंबर बत्तीस, एक न्याय, बी प्रतिवाद, सी शांति, डी संधि। जल्दी से आंसर दे। तो कबूतर जो है हमारा शांति का प्रतीक है, यानी इसका आंसर हो जाएगा सी। कबूतर किसका प्रतीक है? शांति का। बढ़ते अगले सवाल की तरफ। बंग भंग आंदोलन से संबंधित निम्नलिखित कथनों का कौन सा सही है? पहला, 16 अक्टूबर 1905 को जिस दिन विभाजन लागू हुआ था वह दिन शोक दिवस के रूप में मनाया गया था। दूसरा, आंदोलन के दौरान बंगाल नेशनल कॉलेज तथा बंगाल टेक्निकल इंस्टीट्यूट की स्थापना की गई थी। तीसरा, कड़े विरोध के कारण वर्ष 1911 में सरकार को बंग भंग आदेश वापस लेना पड़ा था। चौथा, यह निर्णय जॉर्ज पंचम के दिल्ली दरबार 1911 में लिया गया, जो वर्ष 1912 तक लागू हो गया। कौन सा सही है? एक बार सरसरी निगाह से फिर से देख लें। देखिए, बंग भंग आंदोलन, इसके बारे में देखिए। देखिए 16 अक्टूबर 1905 के दिन विभाजन लागू हुआ था, वह दिन शोक दिवस के रूप में मनाया गया। बात सही है। आंदोलन के दौरान बंगाल नेशनल कॉलेज तथा बंगाल टेक्निकल इंस्टीट्यूट की स्थापना की गई, यह भी सही है। कड़े विरोध के कारण वर्ष 1911 में सरकार को बंग भंग आदेश वापस लेना पड़ा, यह भी सही है। यह निर्णय जॉर्ज पंचम के दिल्ली दरबार 1911 में लिया गया, जो वर्ष 1912 में लागू हो गया, यह भी सही है। तो इसका उत्तर हो जाएगा हमारा ए नंबर, यानी सभी, ऑल हो जाएंगे, वन टू थ्री फोर सभी होंगे। बढ़ते अगले सवाल की तरफ। निम्नलिखित में से किस अधिवेशन में नरमपंथी और गर्मपंथी दल दल थे दोनों दोनों बहिष्कार के अस्त्रों को पूरे भारत में लागू किया जाए या सिर्फ बंगाल में उलझ पड़े?
निम्नलिखित में किस अधिवेशन में नरमपंथी और गरमपंथी दोनों बहिष्कार के अस्त्रों को पूरे भारत में लागू किया जाए या सिर्फ बंगाल में उलझ पड़े? ऑप्शन है वर्ष 1905 के बनारस अधिवेशन में, वर्ष 1906 के कलकत्ता अधिवेशन में, वर्ष 1907 के सूरत अधिवेशन में, डी उपरोक्त में से कोई नहीं। जल्दी से जवाब दें, ये क्वेश्चन कितने बार पूछा गया है बिहार एसएससी वगैरह में। इसके लिए आपको 10 सेकंड का समय मिलता है। ए, बी, सी या डी, जल्दी जवाब दें, कमेंट करें। इसका आंसर होगा हमारा बी। इसका आंसर हो गया हमारा बी। बढ़ते अगले सवाल की तरफ। पश्चिमी घाट के संरक्षण से क्या संबंधित है? माधव गाडगिल पैनल, कस्तूरी रंग, रंगन पैनल, ए और बी दोनों, या स्वामीनाथ पैनल। यानी ये हमारा जो पश्चिमी घाट के संरक्षण से संबंधित था किस पैनल के अंतर्गत था, मतलब देख रेख। तो इसका आंसर हो जाएगा सी, ए और बी दोनों, यानी माधवराव, सॉरी माफ करना, माधव गाडगिल पैनल और कस्तूरी रंगन पैनल दोनों था। बढ़ते अगले सवाल की तरफ। किसी तत्व का भार 18 है, यदि इसमें 7 इलेक्ट्रॉन हो तो प्रोटॉन और न्यूट्रॉन की संख्या कितनी होगी? किसी तत्व का भार अगर 18 है, इसमें 7 इलेक्ट्रॉन हो तो प्रोटॉन और न्यूट्रॉन की संख्या कितनी होगी? जल्दी जवाब दें, इसके आंसर के लिए आपको 10 सेकंड का समय मिलेगा। ए सात सात, बी सात चौदह, सी सात ग्यारह, डी सात अठारह। देखिए टोटल 18 है ना, उसमें इलेक्ट्रॉन कह रहा सात है, ठीक है, तो इसका आंसर हो जाएगा 36 का सी। क्यों होगा ये मैं बताता हूँ। ग्यारह प्लस सात इक्वल टू टोटल अठारह हो जा रहा है। बढ़ते अगले सवाल की तरफ। सौर सेल परिवर्तित करती है, इसका ऑप्शन मैं बोलने का समय नहीं दूंगा, देख के आपको जवाब देना है। कम ऑन। प्रकाश ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में, प्रकाश ऊर्जा को रासायनिक ऊर्जा में, प्रकाश ऊर्जा को ऊष्मा ऊर्जा में, प्रकाश ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में। इसका सही उत्तर है डी। बढ़ते अगले सवाल की तरफ। पार्सेक किसकी इकाई होती है? जल्दी जवाब दें। पहला समय, दूसरा गति, तीसरा त्वरण, चौथा दूरी।
दूरी की इकाई होती है। बढ़ते अगले सवाल की तरफ। जो पद्धति करेंसी करेंसी प्रणाली पर आधारित हो, जिसमें मुद्रा का प्रत्येक इकाई के पीछे शत प्रतिशत कोष रखा जाता है और कागजी मुद्रा स्वर्ण या चांदी में परिवर्तनशील होती है, क्या कहलाती है? कहने का मतलब यह है, उसे न्यूनतम कोष प्रणाली कहते हैं, उसे कोषागार विपणन प्रणाली कहते हैं, उसे साधारण निधि प्रणाली कहते हैं, या उपरोक्त में से कोई नहीं। जल्दी से आंसर दें, इसके आंसर के लिए मैं आपको पंद्रह सेकंड देता हूँ। ए, बी, सी या डी। मुद्रा की प्रत्येक इकाई के पीछे शत प्रतिशत कोष रखा जाता है, उसे कागजी मुद्रा या स्वर्ण चांदी में परिवर्तनशील होती है, ऐसे मुद्रा को न्यूनतम कोष प्रणाली कहते हैं। न्यूनतम कोष प्रणाली। ये सवाल कितने बार पूछा गया है, आप लोग इसे स्क्रीनशॉट कर लें या नोट कर लें। बढ़ते अगले सवाल की तरफ। किसी तत्व की परमाणु संख्या तेरह है, उस तत्व की संयोजकता कितनी होगी? ए एक, बी दो, सी थ्री, डी फोर। जवाब दे जल्दी से। देखिए इसकी संयोजकता होगी तेरह है हमारा, तो इसका होगा दो आठ, कितने हो गए दस और तीन, यानी हमारा अंतिम तीन होगा, यानी आंसर हमारा सी होगा। ये हमारा जो है दो आठ मिलके दस हो गए, तो आउटर सेल में हमारा तीन हो गया। बढ़ते अगले सवाल की तरफ। निम्नलिखित में से नाइट्रोजन के किस यौगिक का प्रयास सूखी सेल बनाने में किया जाता है? नाइट्रोजन के कौन से यौगिक का उपयोग यौगिक के रूप में सूखी सेल बनाने में किया जाता है? पहला अमोनियम क्लोराइड, दूसरा अमोनियम नाइट्राइट, तीसरा अमोनियम सल्फेट, चौथा अमोनियम कार्बोनेट। आंसर दें, आपको इसके लिए दस सेकंड मिलता है। ए, बी, सी या डी। सूखी सेल बनाने के लिए नाइट्रोजन के किस यौगिक का यूज? इसका उत्तर होगा ए नंबर, अमोनियम क्लोराइड। बढ़ते अगले सवाल की तरफ। भारत सरकार द्वारा हाथियों के संरक्षण से संबंधित प्रोजेक्ट हाथी कार्यक्रम की शुरुआत कब की गई थी? यानी जैसे बाघ संरक्षण है, हाथी संरक्षण है, तो हाथी संरक्षण प्रोजेक्ट हाथी कार्यक्रम की शुरुआत कब की गई? वर्ष उन्नीस सौ बेरासी, वर्ष उन्नीस सौ तिरासी, वर्ष उन्नीस सौ इक्यानवे, वर्ष उन्नीस सौ बिरानवे। इसका आंसर होगा डी नंबर।
वर्ष उन्नीस सौ बिरानवे। बढ़ते अगले सवाल की तरफ। कार्बन की संयोजकता अपने कार्बनिक यौगिकों में कितनी होती है? कार्बन की संयोजकता अपने कार्बन यौगिकों में कितनी होती है? कार्बनिक यौगिकों में, माफ करना। ए एक, बी दो, सी तीन, डी चार। इसका उत्तर होगा बी, यानी दो। बढ़ते अगले सवाल की तरफ। ऑक्सीडेशन एक प्रक्रिया है जिसमें परमाणु या आयन क्या करता है? ए इलेक्ट्रॉन लेता है, बी इलेक्ट्रॉन देता है, सी कोई परिवर्तन नहीं होता, डी उपरोक्त में से कोई नहीं। देखिए पहला तो जान लीजिए दो रिएक्शन होते हैं, एक ऑक्सीडेशन होता है, दूसरा रिडक्शन होता है, ऑक्सीकरण और अवकरण। ठीक है, तो इसमें क्या होता है, इसका आंसर होगा पहले बी, क्योंकि ऑक्सीडेशन यानी ऑक्सीकरण में इलेक्ट्रॉन देता है तो ऑक्सीरे ऑक्सीकरण कहलाएगा, और इलेक्ट्रॉन जो लेता है वो रिडक्शन कहलाएगा। ठीक है, तो इसका आंसर हो गया चौवालीस का बी। कास्टिक सोडा का रासायनिक सूत्र क्या है? कास्टिक सोडा का रासायनिक सूत्र क्या है? N A O H, N A two C O three, N A H C O three या फिर एन एच थ्री। जल्दी से आंसर दें। इसका उत्तर होगा ए, एन ए ओ एच। बढ़ते अगले सवाल की तरफ। चूहे की मारने की दवा कौन सी है? Sodium chloride, zinc chloride, zinc phosphate, zinc carbonate. इसका उत्तर दें ए, बी, सी या डी। चूहे मारने की दवा में होती है जिंक फॉस्फेट। बढ़ते अगले सवाल की तरफ। प्लाज्मा झिल्ली का मुख्य कार्य क्या है? देखिए अभी प्लाज्मा कोरोना काल में प्लाज्मा डोनेट भी किया जा रहा है, तो ये सवाल इम्पोर्टेंट है, हो सकता है पूछा भी जाए और कई बार पूछा भी गया है। प्लाज्मा झिल्ली का मुख्य कार्य क्या है? शरीर का तापमान ठीक रखना, बी शक्ति देना, सी पाचन क्रिया को ठीक रखना, सी जीव कोश में रासायनिक रचना ठीक करना, सॉरी ठीक रखना। आंसर दें, आपको इसके लिए दस सेकंड का समय मिलता है। ए बी सी डी। इसका आंसर होगा डी, जीव कोश की रासायनिक रचना को ठीक करना। जीव कोश की रासायनिक रचना को ठीक करना, D number, very very important. बढ़ते अगले सवाल की तरफ। उबलते हुए तरल पदार्थ की सतह पर उसकी वाष्प का दाब कितना होता है? यह भी रेलवे का पूछा हुआ सवाल है। छहत्तर मिलीमी पारे के बराबर, दो सौ सात सौ साठ मिलीमी पारे से कम, सात सौ साठ मिलीमी पारे के बराबर, सात सौ साठ मिलीमी पारे से अधिक। उबलते हुए तरल पदार्थ की सतह पर उसकी वाष्प का दबाव कितना होता है? ए, बी, सी या डी। जल्दी आंसर दें।
ये सवाल थोड़ा कंफ्यूजिंग है, लेकिन इसका आंसर हमेशा सी होगा, 760 एम एम पारे के बराबर। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। बढ़ते अगले सवाल की तरफ। काला छिद्र किसके सिकुड़ने से बनता है? ए भारी कण, बी भारी न्यूट्रॉन तारा, सी भारी वस्तु, डी उपरोक्त में से कोई नहीं। 49 का जल्दी जवाब दे, ए बी सी या डी। इसका उत्तर होगा बी, भारी न्यूट्रॉन तारा। काला छिद्र जो है सिकुड़ने से बनता है, ये जो है सिकुड़ने लगता है, श्रिंक करने लगता है, किसके कारण से? भारी न्यूट्रॉन तारा का। सूर्य भी हमारा एक तारा है, आपको पता होगा। बढ़ते अगले सवाल की तरफ। किसकी परत वायुमंडल में होने से ग्रीन हाउस इफेक्ट होता है? मतलब ग्रीन हाउस इफेक्ट होने का कारण किस गैस के कारण होता है, ऐसा क्वेश्चन है, घुमा कर पूछा गया है। A carbon dioxide, B oxygen, C nitrogen, D helium. इसका आंसर होगा ग्रीन हाउस इफेक्ट के लिए कार्बन डाइऑक्साइड CO2। और सबसे विषैली गैस मनुष्य के लिए होगा वो कहलाते हैं कार्बन मोनोऑक्साइड। ये भी कितनी बार पूछ चुका है, सबसे विषैली गैस है। बढ़ते अगले सवाल की तरफ। सुमेलित करें, मेल करना है और आपको बताना है कि कौन सही है। थोड़ा छोटा कर रहा हूँ। युगांतर पत्रिका इसके संपादक, इंडियन सोशोलॉजिस्ट के संपादक, बंदी जीवन के बंदी जीवन के संपादक और तलवार के संपादक। जल्दी से इसका आंसर कमेंट करें, ए बी सी या डी। मुझे तो दो पता है, देखते हैं गेस करते हैं क्या होगा। मैं भी ट्राई करता हूँ। युगांतर लिखे थे Birendra Kumar Ghosh, Indian sociologist, Indian new sociologist इसने लिखा था श्यामा श्याम जी कृष्ण वर्मा ने, ठीक है। यानी टू वन टू वन का कोई जो है, हाँ देखो मिल गया बी नंबर। देखो मैं इसमें से ये जानता था, ये जानता था, ये ये नहीं जानता था, लेकिन देखिए आंसर मात्र एक टू वन थ्री फोर था, तो हमारा आंसर यही हो जाएगा। तो इसका आंसर होगा बी नंबर। आंसर क्या होगा? B number. बढ़ते अगले सवाल की तरफ। निम्नलिखित में से किस फसल का अंतर्राष्ट्रीय व्यापार उसके सकल उत्पाद के संदर्भ में अल्प है? मतलब जितना उत्पादन होता है उससे कम है अंतर्राष्ट्रीय व्यापार के मामले में। किस फसल का सकल उत्पाद संदर्भ में अल्प है? ए चावल, B coffee, C rubber, D गेहूं। जल्दी से आंसर दें, आपको इसके लिए दस सेकंड मिलता है। बावन, चावल। पश्चिम बंगाल चावल के उत्पादन में आत्मनिर्भर है, सबसे अधिक होता है। तो कह रहा है चावल एक ऐसा फसल है जिसका अंतर्राष्ट्रीय व्यापार उसके सकल उत्पाद के संदर्भ में अल्प है। बढ़ते अगले सवाल की तरफ। निम्नलिखित में से किन राज्यों में लोक आयुक्त अधिनियम ने मुख्यमंत्री को भी अपने दायरे में ले लिया है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। निम्नलिखित में से किन राज्यों में लोक आयुक्त अधिनियम ने मुख्यमंत्री को भी अपने अंदर में ले लिया? पश्चिम बंगाल और केरल, बी गुजरात और महाराष्ट्र, सी मध्य प्रदेश और उड़ीसा, डी राजस्थान और कर्नाटक। आंसर कमेंट करें, ए बी सी या डी। इसका आंसर होगा ए, पश्चिम बंगाल और केरल के मुख्यमंत्री को लोक आयुक्त अधिनियम ने अपने दायरे में ले लिया है। बढ़ते अगले सवाल की तरफ। अष्टप्रधान नाम की मंत्रिपरिषद किसके प्रशासन में थी? काफ़ी पुराना क्वेश्चन है, शायद अब पूछा भी ना जाए, बट फिर भी क्या पता, देख लें आप। अष्टप्रधान नामक मंत्रिपरिषद किसके प्रशासन में थी? गुप्त, बी चोल, सी पल्लव या डी मराठा। ये सभी शासक हैं, गुप्त वंश के शासक हो गए, चोल वंश हो गए, पल्लव वंश हो गए, मराठा वंश हो गए। इसका आंसर होगा चौवन का डी, यानी मराठा। अष्टप्रधान, अष्टदिग्गज, अष्टप्रधान अलग अलग है। ये देखिए अष्टप्रधान, अष्टप्रधान जब पूछेगा तो मराठा होगा। हमारा अंतिम सवाल आज का, भारतीय उपमहाद्वीप मूलतः एक विशाल भूखंड का भाग था जिसे क्या कहते हैं? Jurassic, A, B Aryavarta, C Indonesia, D Gondwana. तो भारतीय उप उपमहाद्वीप मूलतः एक विशाल भूखंड का एक भाग था जिसे क्या कहते थे? जल्दी से आंसर दे, ए बी सी या डी। इसका उत्तर होगा डी गोंडवाना। तो दोस्तों आज का हमारा सारा क्वेश्चन कंप्लीट हो गया। उम्मीद है आपको अच्छा लगा हो। आंसर कमेंट करें, कोई सवाल हो तो पूछ सकते हैं। और आपको पसंद आया तो लाइक शेयर एवं सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगले क्लास में। धन्यवाद।